Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are
अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my YouTube family. I hope के सब लोग ठीक ठाक होंगे और सब अपने घर में खुशबाश होंगे और रमज़ान बहुत अच्छा जा रहा होगा। तो आज अफ्तारी का टाइम होने वाला है, तकरीबन पाँच बज चुके हैं और मैं सोच रही हूँ कि आलू मटर वाले चावल बना लेती हूँ और उसके साथ दही बड़े। तो दही बड़ों के लिए जो हम पकौड़े बनाते हैं वो घर में खुद बनाते हैं, मम्मा मेरी खुद बनाती हैं। तो वो मुझे घर में घर वाली बहुत पसंद है, वो इतनी फ्रेश दही बड़े बनते हैं, बहुत मज़ा आता है। और जो बाज़ार वाली है ना, मुझे पता नहीं क्यों हल्की सी उसमें से स्मेल आती है, तो इसलिए मैं वो लेके सेव नहीं करती। तो यहाँ पे मैंने pakoriyan बनानी स्टार्ट कर दी हैं। दो कप मैंने बेसन लिया है, इसमें आधा चम्मच नमक डालूंगी और आधा चम्मच इसमें ज़ीरा डाल देंगे। और इसमें मीठा सोडा जो डालना है वो चौथाई चम्मच डालना है। और इसमें पानी डाल के ना जी, बहुत ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा सा मीठा सोडा डालना और पानी की डालते हुए इसको अच्छे से मिक्स करना है। इतने अच्छे से मिक्स करना है कि ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए, इसका मिक्सर एक अच्छा सा बन जाए। तो ये जी जनाब, यहाँ पे मैंने मिक्स कर लेना और उसके बाद एक पैन लेना है, उसमें ऑयल गरम करना है। पैन लेके ना उसमें ऑयल गरम करके उसके बाद जो हमें इसके लिए एक चीज़ चाहिए ना, वो चाहिए कि एक सुराख वाली, या तो हम चावलों वाला चम्मच ले सकते हैं अगर हमारे पास वो है, या तो आपके पास कोई भी सांचा हो तो आप उसमें भी बना सकते हैं। मेरे पास ना एक स्टैंड है जिसमें छोटे छोटे से सुराख हैं, तो वो मुझे बहुत बेस्ट लगता है। मैं आपको वो दिखाती हूँ, तो मैं उसी में बना रही हूँ। तो ये देखें, ये है तो बर्तनों वाला स्टैंड, लेकिन इसमें ये बहुत अच्छे बनते हैं। एक दो बार मैंने इसमें बनाए हैं, ट्राई किए हैं, तो मैं बहुत बेस्ट रही हैं। ये देखें, स्टैंड आपने इस तरह ऊपर रखना है और, और जो इसकी आंच है वो कम कर देनी है, नहीं तो छींटे डलेंगी। तो यहाँ पे आपने बेसन लेते जाना है और इस सारी तरफ हमने घुमाते जाना है, एक साइड पे नहीं रहने देना, सब तरफ घुमाना है। तो जहाँ से आपको फील हो गया है, हो रहा है कि यहाँ पे ऑयल में नहीं डली, तो उस तरफ भी डालते जाना है और बहुत ज़्यादा डाल ज़्यादा नहीं डालनी क्योंकि ये फिर आपस में बहुत जुड़ती हैं। और ये देखें, चम्मच की मदद से साथ ही फिर इसको हिला देना है और इनको लाइट ब्राउन करेंगे और फिर ये निकाल लेंगे। तो ये बनानी बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत इजी हैं और बहुत मज़े की बनती हैं, फ्रेश बनती हैं। और ये देखें जी, ये लाइट ब्राउन हो चुकी हैं, तो यहाँ पे मैं इनको निकाल दूँगी।
और फिर इसके बाद ये जो मेरी रेडी हो गई ना, इनको मैंने थोड़ा सा पानी में भिगो देना है। तो ये फ्रेश फ्रेश ना बहुत ज़्यादा देर भिगोनी नहीं पड़ती, थोड़ी देर इनको भिगोएँ तो फ़ौरन से हो जाती हैं। और साथ ही मैं दही बड़ों के लिए ग्रीन चटनी बना रही हूँ, इसमें धनिया पुदीना लिया है और साथ ही सब्ज़ मिर्च डाल के मैंने यहाँ पे चटनी बनानी स्टार्ट कर दी है, क्योंकि ये इसके ऊपर चटनी ना हो तो मज़ा नहीं आता। एक तो अहम चीज़ इमली की चटनी है और एक है ग्रीन चटनी, तो ये दोनों चटनी हो तो ज़्यादा मज़ा आता है। और उसके अलावा यहाँ पे जो मैंने है rice बनाने स्टार्ट कर दी हैं, प्याज को मैंने फ्राई कर लिया है और इसके बाद मैं लहसुन अदरक का पेस्ट डालूँगी, वो डाल के उसको अच्छे से फ्राई करना है। तो लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के ना इसको अच्छे से फ्राई करना है ताकि इसकी स्मेल बिल्कुल भी ना रहे और मज़े के बन जाए। और टमाटर ऐड करने हैं। तो आलू मटर वाले चावल अच्छे लगते हैं लाइट से, अफ्तारी के बाद हाँ इजीली खाए जाते हैं। तो सब्ज़ मिर्च ऐड करनी है और रमज़ान में वैसे भी ना थोड़े बहुत चावल हों अफ्तारी के बाद तो वो खाए जाते हैं। अब जितनी भी ना इसमें मैंने ज़्यादा स्पाइसेस नहीं डाली, बस नमक डाला है, काली मिर्च डाली है और सब्ज़ मिर्च थोड़ी सी पहले ही मैंने ऐड कर दी है और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल दूँगी। तो इनको अच्छे से फ्राई करने के बाद मटर डाल दिए हैं, वो फ्राई कर देंगे और आलू डाल देंगे, वो फ्राई कर देंगे। तो ये जब सब चीज़ें फ्राई हो जाएंगी तो इसमें एंड में मैंने जो ऐड करना है वो है योगर्ट। तो वो ऐड करके एक मसाला सा अच्छा सा बन जाएगा, इसको अच्छे से भून लेंगे फिर। तो जनाब ये देखें जी, अब योगर्ट ऐड करेंगे। तो योगर्ट ऐड करने के बाद इसको अच्छे से भूनने के बाद इसमें पानी ऐड कर देना है। तो ये मैंने तकरीबन बहुत जल्दी में जल्दी जल्दी बनाए हैं क्योंकि
अफ्तारी का टाइम हो चला था, बिल्कुल थोड़ा सा टाइम था और मैं जल्दी जल्दी स्पीड के साथ लगी हुई थी। अभी मैंने दही बड़े भी रेडी करने थे और यहाँ इमली मैंने ऐड कर दी है और अब मैं इसमें वाटर ऐड करके इसको कवर कर दूँगी ताकि इसका पानी जल्दी से पक जाए। तो जनाब यहाँ पे मैंने वाटर ऐड कर दिया है और ये साथ ही इसको मैंने कवर कर दिया है। तो पानी पक चुका है, तो अब इसमें चावल ऐड करेंगे। तो चावल ऐड करने के साथ ही ना अच्छे से इसको बर्तन को साफ़ करते हैं ताकि ये कोई भी चावल बाकी ना बचे, सारा अच्छे से साफ़ हो जाए
बर्तन। और फिर इसके बाद ये अब पानी जल्दी से खुश्क हो जाएगा तो फिर इसको दम लगा देना है। दम लगाने के लिए ना मैं बर्तन के नीचे ना हमेशा थोड़ा तवा रखती हूँ ताकि नीचे ज़्यादा ना लगे और वो सेक भी सही से लगता है। तो जनाब यहाँ पे हम तवा रखेंगे और उसके बाद इनको कवर कर देंगे। दस से पंद्रह मिनट का दम आ जाएगा और साथ ही फिर हम दही बड़े स्टार्ट कर देंगे बनाने। तो ये चावल तो हमारे गए दम पर, तो हम यहाँ स्टार्ट करते हैं दही बड़े।
दही बड़ों के लिए मैंने दही ले लिया है तो ये
इसमें हम नमक और काली मिर्च और ज़ीरा पाउडर ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और बाकी इसमें मैंने आलू डालने हैं और वही दही बड़े जो बनाए हुए हैं वो डालने हैं। चने मैंने ऐड नहीं किए। और उसके अलावा टमाटर और प्याज ऐड कर देंगे। तो ये देखें जी, आलू और दही बड़े ऐड करके ये जो pakoriyan हमने भिगोई थी ना, उनको हम अच्छे से निचोड़ने के बाद यहाँ ऐड कर देंगे। टमाटर बारीक कटे हुए ऐड कर देंगे। ये सब चीज़ें ऐड करके ऊपर हम जो है ग्रीन चटनी डालेंगे, जो बहुत मज़े की लगती है दही बड़े में, बहुत मज़े का टेस्ट पैदा करती है। और इसके साथ ही हम इसमें चाट मसाला ऐड करेंगे और इमली की चटनी। तो ये मज़े के टेस्टी टेस्टी से
दही बड़े हमारे रेडी हैं। तो रमज़ान में ना मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। वैसा है कि ये ना बंदे को थोड़ा फ्रेश कर देते हैं, तो खाने का मज़ा आता है दही बड़े ना।
अगर फ्रेश फ्रेश से बने हों तो बहुत मज़े के लगते हैं। और इसके अलावा हमने रात का अफ्तारी के बाद फिर रात का खाना खाना था तो वो खा रहे थे। तो
तो इसके अलावा आप मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करना मत भूलें।